वाड़ा रसी का सारणाथ भगवान बुद्ध के उपदेश इस्थिली के तौर पर जाना जाता है मगर सारणाथ एक और पहचान के लिए जाना जाता है वो है भोले नाथ के साले सारंग नाथ की मानिता है कि सावन के महिने में भोले नात कासी छोड़कर देवी पारवती के साथ अपने साले सारंग नात महादेव के आहम महमान बन कर रहते हैं इस मंदिर से जुड़ी मानता है कि यहां जो लोग दर्सन करने आते हैं उन्हें संतान सुख मिलता है वहीं सिबलिंग पर गोन चढ़ाने से हर तरह की तचा की विमारियों से आराम भी मिलता है सारंग नात महादेव मंदिर के मुखे पुजारी मुकेस मिश्रा ने बताया कि कहा जाता है कि देवी पारवती की शादी भोडे नात के साथ हुई थी उस दौरान उनके भाई रिशी सारंग तपश्या के लिए गय हुए थे जब वाब वापस लोटे तो उन्हें पता चला कि उनकी बेहन के शादी का इलास परवत पर रहने वाले शिव के साथ हुई है वही रिशी सारंग दुखी हुए कि उनकी बेहन की शादी एक ओघर के साथ कैसे हो गई इसी बीच उन्हें पता लगा कि उनकी बेहन और बेहनोई कासी में है इस पर वा धेर सारे जीवर और स्वर्ण मुद्राय लेकर कासी आए वा सारंग नात में पहुचे तो उन्हें कासी सोने जैसी लगी तब उन्हें अपनी सोच पर दुख हुगा इसी वज़े से उन्होंने सारंग नात में तपस्या करना सुरू कर दिया इसे खुजो कर भोले नात और देवी पारवती ने उन्हें दर्सन दिया और अपने साथ चलने को कहा पर इस पे रिशी शारंग ने कहा कि उन्हें ये जगए बहुत अच्छी लगती है अब वह यहीं रहेंगे उन्होंने आशिरवाद दिया कि वो आज से सारंग नात महादे अजिए वीरो रिपोर्ट आए प्यर्ण